हेलो एवरीवन, तो आज अपन बात करने वाले हैं यार किसकी, न्यूटन के गति के नियम की। अगर मैं आपसे कहूं कि जब गति की पढ़ाई पढ़ाया होगा आपको, तो गतिकी में आपने त्वरण के बारे में चर्चा करी होगी, वेग के बारे में चर्चा करी होगी, पर यह थोड़ी बताया होगा कि ये त्वरण आता कहां से है, ये त्वरण आता कहां से, एक्सेलरेशन आता कहां से है, तो उसके पीछे का जो रीजन है कहां से आता है। जब किसी वस्तु पर बल लगाया जाता है तो उसमें क्या आता है, त्वरण आता है और वेग आता है। मेरी बात समझ में आ रही है? तो न्यूटन के गति के नियम में हम सामान्यतः अध्ययन करने वाले हैं किसका यार, बल का अध्ययन करने वाले हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल बात करते हैं यार किसकी, बल की। किसकी बात करेंगे भाई, बल की, फोर्स के बारे में हम डिटेल में डिस्कशन करने वाले हैं। अगर मैं JEE के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूं तो हमें क्या आना चाहिए यार, बल आना चाहिए। अब आप कहोगे कि सर बल क्या होता है, सबसे पहले बात करते हैं कि यार फोर्स क्या होता है, बल क्या होता है। अगर मैं आपसे पूछूं कि यार बल क्या होता है तो कैसे परिभाषित करोगे बल को, आप कहोगे कि सर किसी वस्तु को धक्का देना या खींचना ही क्या कहलाता है, बल कहलाता है। किसी वस्तु को, किसी वस्तु को, वस्तु को धक्का देना या खींचना, धक्का देना या खींचना क्या कहलाता है, धक्का देना या खींचना क्या कहलाता है, अरे सर बल कहलाता है, खींचना बल कहलाता है। अच्छा, थोड़ी ये बात भी कर लेते हैं कि यार बल के बारे में हम बहुत सारी डिटेल में चर्चा करेंगे, पर थोड़ा सा हमें एक बार समराइज कर दीजिए सर कि newton's laws of motion में वो कौन से टॉपिक हैं जहां पर हमारे JEE में क्वेश्चन अटक सकते हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं बात करता हूं यार कि बल के बारे में अगर आपको समझ में आ गया, अगर आपको बल के साथ डील करना आ गया, बल के साथ क्या आ गया, डील करना आ गया, तो अपना काम बढ़िया से बन जाएगा। मैं आपसे बात करता हूं कि कौन-कौन से टॉपिक यहां पर अपन को पढ़ने। फर्स्ट ऑफ ऑल बात करते हैं न्यूटन की गति के नियम। न्यूटन की गति के नियम तीन नियम आपको पढ़ाए जाते हैं, पहला नियम, दूसरा नियम, तीसरा नियम। जड़त्व का नियम, दूसरा जो संवेग का नियम या संवेग भी बोल सकते हो जिसमें आपको बल का समीकरण सिखाया जाता है, और तीसरा नियम क्रिया प्रतिक्रिया का नियम, बिल्कुल डिटेल में पढ़ेंगे। उसके बाद आपको बलों के प्रकार जिसमें घर्षण बल, जहां से हमारा सर क्वेश्चन अटकता है, घर्षण बल में टू ब्लॉक प्रॉब्लम जब आती है तो हमारा क्वेश्चन अटक जाता है, वो हमें बहुत अच्छे से आना चाहिए। तो वन बाय वन बिल्कुल आज का बेसिक लेक्चर है, स्टार्ट करते चलिए। देखिए अगर आपसे कोई कहे कि यार बल कितने प्रकार के होते हैं, तो सामान्यतः अगर मैं बात करूं आपसे तो बल दो प्रकार के होते हैं, कॉन्टैक्ट फोर्स और नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स, यानी कि संपर्क बल। कौन सा बल? संपर्क बल, और दूसरा असंपर्क बल। ये पहला बल है और दूसरा क्या, असंपर्क बल।
असंपर्क बल। अब आप कहोगे कि ये सर क्या होता है संपर्क बल और असंपर्क बल, कॉन्टेक्ट फोर्स क्या होता है? ऐसे बल जो टच करने से आते हैं। किससे आते हैं? टच करने से। जिनको संपर्क में आए बिना नहीं लगा सकते उनको बोलते हैं क्या? संपर्क बल बोलते हैं। असंपर्क बल जो बिना टचिंग के आते हैं, जैसे गुरुत्वाकर्षण बल, स्थिर वैद्युत बल, चुंबकीय बल। इन बलों का अध्ययन अपन सामान्यतः कहां करते हैं? ट्वेल्थ फिजिक्स के अंदर। कहां पर करते हैं? ट्वेल्थ फिजिक्स के अंदर। वो अलग बात है कि गुरुत्वाकर्षण बल को हम कहां पढ़ते हैं? इलेवेंथ में ही पढ़ते हैं एक चैप्टर के नाम से। तो मेनली जो स्टडी होगी वो किसकी होगी? कॉन्टेक्ट फोर्स की। ये वाला जो बल है संपर्क बल, कॉन्टेक्ट फोर्स। अब आप कहोगे सर कॉन्टेक्ट फोर्स के बारे में ही डिटेल में चर्चा करते हैं, कौन कौन से फोर्स पढ़ेंगे हम संपर्क बल के बारे में बात करें अगर अपन, तो संपर्क बल के बारे में अगर मैं आपसे बात करूं तो देखिए क्या क्या अपन पढ़ने वाले हैं। संपर्क बल कितने टाइप के होते हैं? सबसे पहले अगर बात करें अपन प्रतिक्रिया बल। अरे कौन सा बल? प्रतिक्रिया बल। देखो भाई, ठीक है सर। दूसरा बल बताइए। दूसरा है तनाव बल। अरे कौन सा बल? तनाव बल सर। तीसरा स्प्रिंग बल, स्प्रिंग बल। और लास्ट में जो आपको पढ़ाया जाएगा उसको यहां पर नोट कर लेते हैं अपन, कौन सा? घर्षण बल। सबसे इंपॉर्टेंट जो आपका होने वाला है कौन सा? घर्षण बल। अब आप कहोगे क्या सर ये तीनों इंपॉर्टेंट नहीं है? बिल्कुल इंपॉर्टेंट है, पर बच्चे का मैक्सिमम क्वेश्चन कहां से फंस जाता है? घर्षण बल से। जब टू ब्लॉक या थ्री ब्लॉक प्रॉब्लम पूछी जाती है जेई के अंदर तो यहां से क्वेश्चन उसका अटक जाता है। तो कहानी क्लियर है कितने टाइप के बल होते हैं। संपर्क बल क्या होता है? जो कांटेक्ट करने से आता है या संपर्क में आने से आता है उसको बोलते हैं संपर्क बल। चलिए बात करते हैं अपन किसकी यार, अब बात करते हैं अपन वन बाय वन न्यूटन के गति के नियम की। पहली बात करते हैं बिल्कुल बेसिक लेक्चर एकदम न्यूटन के गति के नियम से स्टार्ट करते हैं, फिर वन बाय वन अपन क्या बात करने वाले हैं, सभी प्रकार के बलों को डिटेल में स्टडी करेंगे। न्यूटन के गति के नियम, ठीक है भाई। अगर मैं कहूं आपसे कि यार पहला नियम क्या होगा, पहला नियम न्यूटन की, न्यूटन की गति का पहला नियम, न्यूटन की गति का पहला नियम। चलिए भाई, न्यूटन की गति का पहला नियम कौन बताएगा भाई? पहला नियम, अरे कौन बताएगा भाई न्यूटन की गति का पहला नियम क्या होता है? न्यूटन की गति का पहला नियम आपने सुना होगा, इसको जड़त्व का नियम भी कहते हैं। अरे क्या कहते हैं? जड़त्व का नियम। अगर मैं आपसे कहूं कि कोई वस्तु है हमारे पास ये, और इस वस्तु पर कुल बल कितना है? अरे कुल बल कितना है इस वस्तु पर? अरे सर जीरो है। क्या है? जीरो है। अगर किसी वस्तु पर कुल बल जीरो है तो क्या वो वस्तु रुकी हुई है या चल रही है? कुल बल जीरो होने का मतलब क्या वेग जीरो है?
या वेग नियत है? मैं अगर कहूं कि वेग जीरो है, क्या सही है या गलत है? या मैं कहूं वेग नियत है, दोनों सही है या दोनों में से एक सही है? सर दोनों हो सकता है। कुल बल जीरो का मतलब होता है कि एम ए बराबर जीरो और एम ए बराबर जीरो मतलब त्वरण जीरो। ए क्या है? त्वरण है सर। अब जब त्वरण जीरो होगा तो ए बराबर होता है डीवी बाई डी टी, यानी कि वेग नियत भी हो सकता है, क्योंकि नियत होगा उसी का अवकलन क्या होगा? शून्य होगा। तो वेग जीरो भी हो सकता है और वेग क्या हो सकता है? नियत। तो यही बात इन्होंने बोली, न्यूटन साहब ने क्या बोला कि अगर कोई वस्तु है हमारे पास, उस पर कुल बल जीरो है, उसके पे क्या जीरो है? कुल बल जीरो है। अगर वो रेस्ट पे है, इसका मतलब क्या है कि वो रुकी हुई है, वेग जीरो है। और अगर वो नियत चाल से चल रही है, मतलब तब भी तो उस पे क्या जीरो है? त्वरण जीरो है। तो इन्होंने क्या बोला था आपको भी पता होगा, क्या बोला था भाई कि अगर कोई वस्तु रुकी हुई है तो वो रुकी हुई रहेगी और चल रही है तो चलती रहेगी, अगर उस पे कुल बल कितना है? जीरो है। अरे क्या है? जीरो है। यही न्यूटन साहब का पहला नियम था। और इसी नियम को क्या कहते हैं? जड़त्व का नियम कहते हैं। जड़त्व का नियम कहते हैं पहले नियम को। अब ये जड़त्व क्या होता है, अगर मैं आपसे बिल्कुल बेसिक लेक्चर है, एकदम हर चीज को पढ़ते हुए अपन आगे बढ़ेंगे। जड़त्व क्या होता है? किसी भी वस्तु का वह गुण जिसके कारण वह अपनी स्थिति में परिवर्तन का विरोध करती है। किसी भी वस्तु का वह गुण जिसके कारण वह अपनी स्थिति में परिवर्तन का क्या करती है? विरोध करती है, उसे ही क्या बोलते हैं? जड़त्व बोलते हैं सर। अरे क्या बोलते हैं? जड़त्व बोलते हैं। यानी कि अगर कोई वस्तु रुकी है तो रुकी रहेगी और चल रही है तो चलती रहेगी। और there are three type of जड़त्व। कितने टाइप के इनर्शिया होते हैं? There are three type of inertia, यानी कि तीन तरह के जड़त्व होते हैं सर। अरे कितने तरह के? तीन तरह के। स्थिर अवस्था का, स्थिर अवस्था, हाँ सर। दूसरा क्या? गति का जड़त्व। और तीसरा क्या? दिशा का। गति का जड़त्व, दिशा का जड़त्व। अच्छा मुझे बताइए फटाफट से, ऑल्दो ऐसी चीजें नहीं पूछी जाएगी पर हमें हर चीज आनी चाहिए। स्थिर अवस्था का जड़त्व क्या होता है कि अगर कोई वस्तु रुकी हुई है, रेस्ट में है, विराम अवस्था में है और आप चाहते हो कि उसकी स्थिति में परिवर्तन करें, तो क्या आपको बल लगाना पड़ेगा? हाँ। तो क्या आपको बल लगाओगे तो आपको ऐसा नहीं लगेगा कि उस वस्तु को हटाने के लिए या उस स्थिति को परिवर्तन करने के लिए जो बल लगाया जा रहा है वही तो एहसास है इस बात का कि वो क्या कर रही है, अपनी स्थिति में परिवर्तन का विरोध कर रही है।
तो इसे बोलते हैं क्या? स्थिर अवस्था का जड़त्व। फिर गति का जड़त्व क्या होता है सर? गति का जड़त्व, अगर आपने बस में सफर किया हो, बस रुकी हुई है और आप बस में अगर खड़े हुए हो, अचानक से बस अगर चलने लग जाती है तो क्या होता है? हमें पीछे की तरफ झटका लगता है, क्योंकि बस जब चलती है तो बॉडी का जो लोअर पार्ट होता है, बॉडी का कौन सा पार्ट होता है इंसान का, लोअर पार्ट होता है, वो बस के साथ मोशन में आ जाता है, पर ऊपर का पार्ट अभी भी रुका हुआ है। वो झटके के द्वारा हमें इस बात का एहसास कराता है कि हम गति का विरोध कर रहे हैं, इसको बोलते हैं गति का जड़त्व। सेम ऐसा ही जब होता है जब बस चल रही होती है, अचानक से ब्रेक लगता है, कोई आदमी अगर बस में खड़ा हो तो उसको कहां झटका लगता है? आगे की तरफ। कहानी क्लियर है? तो ये होता है गति का जड़त्व। फिर आपसे कोई कहे कि सर दिशा का जड़त्व क्या होता है? अगर आपने कभी बस में या जीप या कार में, जीप या कार में सफर किया हो और टर्न लिया हो, मान लो कि जीप ऐसे जा रही है, तो हम भी उस जीप या कार के अंदर बैठे हुए इसी डायरेक्शन में जा रहे थे, पर यार एक बात बताओ, वो जो कार थी वो तो ऐसे घूम गई, पर हमारी गति की दिशा, हमारी मोशन तो इसी डायरेक्शन में है। हाँ सर, कार हमें कहां ले जाएगी? इधर, पर ये वाला क्या करता है, हमें इधर ले जाना चाहता है। इसीलिए हमें ऐसा अनुभव होता है कि जब टर्न लिया जाता है तो हमें उस टर्न के, उस वृत्ताकार घुमाव के बाहर की तरफ क्या लगता है, झटका लगता है। इसको बोलते हैं दिशा का जड़त्व। आई होप आपको बेसिक बेसिक सारी चीजें क्लियर होगी और आपको ये सारी कहानी समझ में आ गई होगी कि न्यूटन की गति का पहला नियम क्या होता है।